ये सृष्टि में आध्यात्मिक क्षेत्र के लिए दुनिया के हर कोई मानव, हर कोई संप्रदाय को मानने वाला हो, हर कोई धर्म को मानने वाला हो, सभी मानव सत्य को ढूंढना चाहते हैं, सत्य को पाना चाहते हैं, कुदरत को पाना चाहते हैं। हर कोई मानव की अंदर की एक ख्वाहिश होती है। इसमें अंधश्रद्धा को मानने वाला भी उनके मन में जो अंधश्रद्धा के रूपी कुदरत को माना है उनको पाना चाहते हैं। श्रद्धा को मानने वाला भी उनके मन में जो श्रद्धा की विचारधारा जुड़ी है वो भी उनके विचारधारा वाले कुदरत को पाना चाहते हैं। सत्य के साथ चलने वाला, निज पथ पर चलने वाला मानव भी उनकी विचारधारा में जो अनुभूति हुई है उनको भी वो कुदरत को पाना चाहते हैं। और असत्य के साथ चलने वाला भी उनके मन में जो विचारधारा कुदरत के बारे में जुड़ी है वो उनके कुदरत को पाना चाहते हैं। हर कोई मानव, कोई मानव ऐसा नहीं होगा कि वो अपनी अपनी विचारधारा के माने हुए कुदरत को नहीं पाना चाहते हैं। हर कोई मानव जो विचारधारा से जुड़ा हुआ है, सजा के हो या अंधश्रद्धा के हो, सत्य के हो या असत्य के हो, उनकी विचारधारा में जो उनकी परंपरा में, उनकी विचारधारा की परंपरा में जो चीज़ को मान रहे हैं, उनकी माना हुआ कुदरत को हर कोई मानव पाना चाहते हैं। फिर भी कुदरत को पा नहीं सकता है। क्या कारण हो सकता है? कोई भी मानव के सामने जब सत्य का वचन कोई योगी पुरुष, प्रैक्टिकली योगी पुरुष, निज पथ पर चलने वाला योगी पुरुष जब उनकी अनुभूति का शब्दों उनको सुनाते हैं, सत्य की बात उनके सामने रखते हैं, तो उनको अच्छा नहीं लगता है। ये हर कोई मानव की बात मैं कर रहा हूँ, इसमें मैं भी शामिल हूँ, मैं इसमें बाकात नहीं हूँ। ये मत समझना कि मैं कोई सिद्ध पुरुष हूँ, नहीं, मैं एक सामान्य साधु हूँ। लेकिन जो सत्य है, मैंने अनुभूति किया है, उसकी मैं आज बात कर रहा हूँ। जो समाज में मैं चारों तरफ देख रहा हूँ, उसकी मैं आपको सामने थोड़ी सी एक झलक दिखा रहा हूँ। हर कोई मानव सत्य को पाना चाहते हैं उनके उनके तौर तरीके से, लेकिन जब सत्य उनको पीरसा जाता है तो उनका स्वाद उनको बहुत कड़वा लगता है, उनका गट घुटड़ा वो गले के अंदर उतार नहीं पाता है।
वो मानव उनको स्वीकार नहीं कर सकता जल्दी। मानव अपना मुंह घुमा देते हैं ऐसी बातों से। क्यों? ये मानव का ऐसा स्वभाव हो गया है कि वो सत्य को पाना चाहते हैं, वो सब दिखावा करते हैं। अपनी मन की विचारधारा में जो कुदरत घुस गया है उनको वो पाना चाहते हैं। सही में कुदरत क्या चीज़ है वो जानना नहीं चाहते हैं। सब दिखावा करने के लिए कुदरत को पाना चाहते हैं। ऐसे सब समाज में दिखावा होता रहता है। ऐसा क्यों होता है, ये भी हमें थोड़ा मनन मंथन करना पड़ेगा। हर कोई मानव के साथ ऐसा होता है तो ऐसा होने का कारण क्या है, ये भी हमको थोड़ा विचार करना पड़ेगा, मनन मंथन करना पड़ेगा। तब हम सत्य की तरफ, सत्य का राह हमको शायद दिख सकता है। ऐसा इसलिए हमारे साथ होता है कि वो मानव बचपन से लेकर आज दिन तक जो भी सत्य की असत्य की बातें सुनी है, पढ़ी है, उनकी मानसिकता वही बातों के साथ जुड़ी हुई है। इसलिए वो जो मानसिकता बचपन से वो उन जो बातों के साथ उनकी मानसिकता जुड़ी हुई है, उनको ही वो सत्य मानकर उनका जीवन बिताते हैं। उनकी बातों में, उनकी विचारधारा में जो कुदरत उनकी विचारधारा में जुड़ा हुआ है, वो कुदरत को वो पाना चाहते हैं। इसलिए सत्य क्या है वो उनकी समझ से पर रहेगा। वही कारण से मानव सत्य को पहचान नहीं सकते हैं। हम सालों से, युगों से देखा रहे हैं कि करोड़ों अब्जों मानव में एक ही मानव सत्य को पा सकता है। हमारे सामने, नज़रों के सामने की ये बात है। इसके बारे में भी हमें थोड़ा मनन मंथन करना पड़ेगा। पूर्व जन्म के कर्मों के अधीन सत्य को पाने के लिए ही सफलता मिलती है। हमारे पूर्व जन्म के संचित कर्मों में पचास टका से ऊपर जो हमारा अधर्म वाला, दुष्कर्म वाला कर्म होगा, तो ये प्रकृति हमको कभी सत्य के पास जाने की हमारी मति चलने ही नहीं देगी, कभी नहीं चलने देगी, क्योंकि वो हमारा पूर्व जन्म का जो भोगोटा लिखा है वो कौन भोगत पाएगा, कौन भोगतेगा? वो तो भोगतना ही पड़ेगा। वो भोगतने के लिए प्रकृति हमारा मन मति नहीं चलने देती है, सत्य के पास जाने नहीं देती है। अगर सत्य के पास जाने देती है तो हमारे मगज में वो शब्द उतरने ही नहीं देता है। ये सबसे बड़ा यही रहस्य है। ये भी हमें थोड़ा सोचना पड़ेगा। इसमें मानव का कोई दोष नहीं है कि वो सत्य की तरफ है कि असत्य की तरफ। उनके कर्मों का उनको दोष उनको नड़ता है। सिर्फ उनके पूर्व जन्म के कर्म ही उनको सत्य के नज़दीक नहीं जाने देते हैं। भुगतने की स्थिति मानव को सत्य से दूर रखता है। इतना ही मानव का दोष है, उनके कर्मों का दोष है। फिर भी मानव असत्य को ही सत्य मानने लगता है, लेकिन असत्य को सत्य मानने के लिए मानव ये भी कभी विचार मंथन नहीं करता है कि हम जो मान रहे हैं इसमें कभी मानव का उद्धार हुआ होता हमने देखा है। ये भी हमें सोचना पड़िए। हम जो भी थियरी को मान रहे हैं, जो भी थियरी हमारी मन की विचारधारा में है, वो थियरी वाला कुदरत को हम मान रहे हैं, तो इसमें वो थियरी में कभी कोई मानव का उद्धार हुआ होता हमने देखा तो नहीं है। ये मन ऐसा जो मानव मनन मंथन करेगा तो मानव को सत्य का स्वाद मीठा लगने लगेगा और वो एक दिन सत्य के पास जरूर खड़ा हो जाएगा। इतना विचार मंथन मानव को करना चाहिए, हर कोई मानव को करना चाहिए। मैं सभी मानव जात के लिए बात कर रहा हूँ, कोई व्यक्ति विशेष के, कोई संस्था विशेष के लिए बात नहीं कर रहा हूँ। इस धरती पर सभी मानव इसमें समावेश हो जाए, ये जो मेरी बात कर रहा हूँ इसमें विचार मंथन कोई भी चीज़ का जब तक हम नहीं करते हैं तो उनको सत्य का स्वाद अच्छा नहीं लगता है, उनको सत्य का स्वाद कड़वा ही लगता है। सत्य हमेशा उज्जवल होता है और असत्य हमेशा अंधकारमय होता है। इसलिए सत्य को पाने के लिए अपने मगज में भरी हुई सभी बातों को विचार मंथन करना चाहिए हर कोई मानव को।
विचार मंथन भी ऐसा करना चाहिए कि वो पॉजिटिव दिशा में करना चाहिए, नेगेटिविटी वाली विचारधारा में नहीं, पॉजिटिविटी विचारधारा में करना चाहिए। नहीं तो सत्य को पहचानने में बीच में अहंकार खड़ा हो जाता है। नेगेटिविटी वाली विचारधारा में आप सत्य को पहचान जाओगे ना, पहचानने के लिए जाओगे तो आपके बीच में अहंकार, बहुत बड़ा अहंकार की दीवार खड़ी हो जाएगी। वो अहंकार कभी टूटता नहीं है। अहंकार मानव को सत्य से दूर रखता है। अहंकार ही मानव को सत्य से दूर रखता है। ये, ये सभी हम मानव जाति की ये कथा है। जिन्होंने भी बाहर खोजा है, जिन्होंने जो भी मानव ने बाहर ढूंढा है, उनको अब तक कुछ नहीं मिला, वो खाली हाथ रह गए, पराजित हो गए। एक भी मानव ने बाहर खोजने वाले मानव कभी ये नहीं कह पाए कि मुझे कुछ मिला, मुझे कुछ हासिल हुआ। ऐसा एक भी मानव आज दिन तक नहीं कह पाए। इससे बड़ा वैज्ञानिक तथ्य और क्या हो सकता है? यही बात का मानव को सबसे पहले विचार मंथन करना चाहिए, तब वो सत्य का राही बन सकता है। इसी तरह से विचार मंथन की शुरुआत करनी चाहिए। दूसरा ये बात का विचार मंथन करना चाहिए कि जो थियरी को मैं मान रहा हूँ वो थियरी में मुझे क्या मिला, और जो सिद्धों कह गए हैं वो क्या कह गए हैं, ये बात का भी मानव जात को विचार मंथन करना चाहिए। तीसरी बात को ये भी मानव को मनोमंथन करना चाहिए कि हम जो भी पुस्तक को मानते हैं वो पुस्तक में तथ्यों वाली वैज्ञानिक वाली बातें कितनी है, सही है कि मनगढ़ित विचारधारा वाली बातें हैं, ये भी हमें मानना चाहिए। पुस्तकों के बारे में तो मुझे बहुत नहीं कुछ नहीं कहना है, पुस्तकों के बारे में मुझे बहुत ज्ञान भी नहीं है, इसलिए पुस्तकों के बारे में मुझे बोलना मेरे लिए उचित भी नहीं कहा जावे। लेकिन पुस्तकों की गहराई में जाकर मनन मंथन तो हर कोई मानव को करना चाहिए। मनन मंथन के बगैर ये सृष्टि में कोई भी वास्तविकता हमारे सामने खुली होने वाली नहीं है। ये बात का हमेशा आप याद रख लेना। सभी योगी पुरुषों जो कहते हैं तब उनका सत्य का भेद उनके सामने आया है।
सत्य के राह पर जाने के लिए उनको रास्ता दिखाई देता है। जब वो मनन मंथन करेगा तब वो मानव को निज पथ पथ का रास्ता दिखाई देगा, निज पथ दिखाई देगा। जो आज दिन तक हम देखते आए हैं, पढ़ते आए हैं, सुनते आए हैं, वही बातों का भी मानव को निश्चयपूर्वक सत्य मान लेते हैं, लेकिन वही बातों का मानव कभी विचार मंथन करते नहीं है। यही बातों का भी विचार मंथन करना चाहिए। न्यायालय में जब गुनहगार की सभी थियरी पुलिस कोर्ट में लिखित में रजूआत करती है ना मित्रों, ये बात बहुत समझने जैसी है, तो भी जो न्याय देने वाला जज बैठा है वो ये पुलिस की थियरी को मानता नहीं है सही तरीके से। वो भी गुनहगार का भी तथ्य तपासते हैं, जो न्याय मांगने आया है उनका भी तथ्य तपासते हैं, और साक्षियों का भी तथ्य तपासते हैं, और पुलिस का भी तथ्य तपासते हैं। इसी तरीके से तथ्य तपासने के लिए वो न्यायालय में पुलिस के द्वारा लिखी गई थियरी में मनन मंथन करते हैं। तब वकीलों की भी उसमें वो मनन मंथन करने में दोनों तरफ के वकीलों की भी राय लिया जाता है, सरकारी वकील की भी राय लिया जाता है, और वो सभी की राय करने के बाद ही कोर्ट गुनहगार को सज़ा देने में सक्षम होती है कि इसके पहले कोर्ट कभी सज़ा नहीं देती है, क्योंकि कोर्ट पुलिस की थियरी में कितनी सत्यता है वो तपास करती है, कोर्ट मनन मंथन करती है। मनन मंथन करने के बाद ही कोर्ट की समक्ष सत्यता बाहर आती है। इसको मनन मंथन कहा जाता है। इसी तरीके से हम जब तक सारे तथ्यों का मनन मंथन नहीं करेंगे तब हमारे सामने वास्तविकता खुली होने वाली नहीं है। ये हमेशा याद रखना।